Hello दोस्तों, आए आज इस वीडियो में समझ लेते हैं, United शब्द का, हिंदी और इंग्लिश में में मेनिंग, with example, United United का, इंग्लिश में में मेनिंग होता है, join together हिंदी में में मेनिंग है, सैन्युक्त, मिला, सैन्युक्त रूप, युगमित चलिए इसको example से समझते हैं, the team is united in their goal, to win the championship team, championship जीतने के अपने लच्छ को लेकर एक जुट है, the team is united team, एक जुट है, या सैन्युक्त है, in their goal, अपने लच्छ को लेकर to win the championship, championship जीतने के लिए, goal का मतलब है लच्छ, united का मतलब है एक जुट होना, या सैन्युक्त होना, या मिल जुलकर होना, तो इस वीडियो में इतना है, इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नया है तो इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें